तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने आधार कार्ड में mobile number को जोड़ सकते हैं। तो जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और अगर अपने चैनल पर नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जानी है। इस वेबसाइट का नाम है U I D I dot G O V dot in. इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, डायरेक्ट आप वहाँ से आ भी सकते हैं, नहीं तो गूगल में सर्च करके भी आप यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर ओपन हो सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है जहाँ पर लिखा हुआ है बुक एंड अपॉइंटमेंट, आपको यहाँ पर क्लिक कर लेनी है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का ऑप्शन दिखाई मिलता है, जैसे कि फ्रेश आधार इनरोलमेंट, अगर नया आधार बनाना चाहते हो तो ये भी है, नाम update, address update, mobile number update, email update, date of birth update, gender update and biometrics, photos and fingerprints etc. तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सेलेक्ट सिटी और लोकेशन, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी लोकेशन है सामने वाला आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आना, नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड बुक एंड अपॉइंटमेंट पर क्लिक कर लेनी है। उसके बाद आपके सामने एक नया विंडो ओपन होगी जहाँ से आपको इस तरह का ऑप्शन आ जाता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखोगे कि अगर आप इंडियन हो तो आपको इसको इसको सेलेक्ट करनी है, अगर आप इंडिया से बाहर रहते हो तो आपको इसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आपको एक नया नंबर यहाँ पर ऐड करनी है, जिस mobile number का आप ऐड करना चाहते हैं। सबसे पहले आपको एक नंबर देखिए, आपको यहाँ पर कैप्चा फिल करके आप यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर ओटीपी को फिल कर देनी है। तो चलिए मैं इतना सारा कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता करना क्या है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको इस तरह का ऑप्शन देखा मिलता है जहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है न्यू इनरोलमेंट और आपको आता है आधार अपडेट्स, यानी कि अपडेट आधार। तो अगर आप नया आधार बनाना चाहते हो तो प्लस वाले आइकन पर क्लिक करोगे, अगर आपको अपडेट कराना है तो आपको अपडेट वाले पर क्लिक कर लेनी है। उसके बाद आपके सामने एक नया विंडो ओपन होगी जहाँ पर आपको सबसे पहले अपना enter as per Aadhaar details, यानी कि आधार में जो आपका नाम दे रखी है या फिर आपका आधार नंबर दे रखी है, आपको उसके डिटेल के अनुसार इसको भरना है। सबसे पहले आपका आधार नाम यहाँ पर डाल देनी है, आधार में जैसा नाम है आपको वैसा ही नाम आपको यहाँ पर डाल देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर डाल देनी है। उसके बाद आपको इंडियन रेसिडेंट पर क्लिक कर लेनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी वहाँ आप चेंज कराना चाहते हैं, अपडेट करना चाहते हैं, आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। जिस mobile number update करना है तो mobile number पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देनी है। तो जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह पॉपअप मैसेज आता है जहाँ पर आपको अपना आधार नंबर दिखाई मिलता है। उसके बाद आपको बोला जाता है कि do you want to proceed, yes या नो, तो आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देनी है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज आता है, तो जहाँ पर सबसे पहले रुको, अब जैसे सेंड ओटीपी पर क्लिक करोगे तो आपके सामने अपना यहाँ पर नाम आ जाता है। उसके बाद आपका आधार नंबर आ जाता है, उसके बाद mobile number आ जाता है। चूँकि ये तीनों प्राइवेसी है इसलिए मैं तीनों को क्लोज करके रखा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है इंटर ओटीपी। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आपको दिखाता हूँ। आपके mobile number को ओटीपी गया, आपको इस ओटीपी को फिल कर देनी है। तो चलिए मैं इस ओटीपी को फिल करके आपको ओटीपी को वेरीफाई करना है। तो चलिए मैं वेरीफाई कर लेता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ करना आपको क्या है।
उसके बाद आप देखोगे कि आपके सामने ये डैशबोर्ड आ चुका है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कर नीचे आना है और नीचे आ जाने के बाद आपको यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देनी है। उसके बाद आपके सामने पेज थोड़ा सा लोडिंग लेता है। उसके बाद आप देखोगे कि आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आता है अपडेट डिटेल्स। तो आपको यहाँ पर इंडियन रेसिडेंट, उसका mobile number, उसके बाद आपको यहाँ पर एक ही ऑप्शन आता है जहाँ पर है कि डिस्क्लेमरेशन आता है। तो चलिए मैं इसको दिखा देता हूँ करना। यहाँ पर आपको बोल रही है कि I confirm that the I have been residing at a India एक सौ बिरासी दिन, यानी कि एक सौ बिरासी दिन से मैं अधिक दिनों से रह रहा हूँ। इसके लिए आपको वेरीफाई करना होता है। उसके बाद आपको नीचे एडिट पर कर सकते हैं क्लिक, या फिर सबमिट पर क्लिक कर सकते हो। तो आपको यहाँ पर चेक मार्क क्लिक कर लेनी है। उसके बाद आपको यहाँ से सबमिट पर क्लिक कर देनी है। उसके बाद आप देख सकते हो कि your applications has been submitted और आपको यहाँ पर अपॉइंट नंबर मिल चुका है। अगर आप बुक अपॉइंटमेंट करना क्लिक करना चाहते हो तो आप यहाँ से बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पर बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर अलाउ करने के लिए बोलता है अपना लोकेशन, तो मैं अपना अलाउ कर लेता हूँ अपना लोकेशन को। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर आ चुके हैं नो डेटा फंड, यहाँ पर कोई नहीं बता रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना सर्च कर लेता हूँ कि आप मेरा नज़दीक में कौन सा आधार सेंटर है। तो सबको यहाँ पर क्लिक कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है कि सर्च बाय सेंटर, अगर आपका सेंटर सर्च करना चाहते हो तो सर्च यहाँ पर कर सकते हो, नहीं तो आप यहाँ पर पिन कोड डाल के भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि आप स्टेट डालोगे, डिस्ट्रिक्ट डालोगे, पोस्ट ऑफिस डालोगे, उसके बाद विलेज डालोगे। तो चलिए यहाँ पर मैं सर्च बाय नाम नहीं तो मैं इसी से कर लेता हूँ स्टेट से, तो मैं अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ विलेज दिखाई दे रहा है, विलेज का आपको सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर गेट डिटेल पर क्लिक कर देनी है। तो यहाँ पर दिखा रहा है कि नो डेटा फंड, यानी कि कोई भी यहाँ पर आधार सेवा सेंटर अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ढूंढ लेना है, आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। नहीं तो आप यहाँ पर सर्च बाय नाम भी यहाँ से कर सकते हो, या फिर सर्च बाय पिन कोड, तो पिन कोड से भी यहाँ सर्च कर सकते हो। तो फिलहाल अभी कोई भी आधार जो अपॉइंटमेंट है कोई भी अभी बंद है, सब कुछ अभी लॉकडाउन चल रहा है, अभी सब इसलिए बंद है, इसलिए यहाँ पर कोई डेटा फंड नहीं हो रहा है, ठीक है ना। तो अगर आप इसका ऑफिशियल वेबसाइट जाना चाहते हो जो आपका झारखंड में रांची में है, तो वहाँ जाना तो पॉसिबल नहीं है, इसलिए लॉकडाउन में अभी ये सब काम नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अभी लॉकडाउन बंद है, लेकिन आप इस तरह से इसको आराम से चेंज कर सकते हो। आज जो आपका अपॉइंटमेंट नंबर मिला उस अपॉइंटमेंट नंबर का आपको लेके जाना है और आपको बिना लाइन लाइन लगे ही आपको वहाँ पर आधार सेंटर कार्ड सेंटर में आपको तुरंत ही अपने mobile number को अपडेट कर लिया जाता है और आपका वेरिफिकेशन वहाँ से हो जाता है।
ठीक है, तो इस तरह से आप आसानी से कर सकते हैं अपने mobile number को ऐड अपने आधार कार्ड में। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करना, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर कर देना। तो मिलते हैं इस तरह नॉलेजेबल वीडियो के साथ, तब तक बने रहे मेरे इस चैनल के साथ और मुझे दिए धन्यवाद। Take care and bye bye.